करते हैं बुरुटिन की मुंगावली में मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चौहान का मानवी चहरा एक बार फिर देखने को मिला मंच पर बैठे मुख्यमंतरी शिवराज सिंग की नजर जैसे ही दीपा केवट पर पड़ी दीपा के आसू देखकर मामा शिवराज भावुक हो और अधिकारियों को कहकर ततकाल सियम शिवराज ने दीपा को अपने पास बुलाया और उसकी बात सुने दरसल दीपा केवट लंबे समय से परिशान थी कई बार इलाज के लिए आवेदन कर चुकी है लेकिन अभी तक दीपा की किसी ने मदद नहीं की उसे कोई सरकारी मद नहीं मिली दीपा केवट के सर पर हाथ फेरते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंग ने उनका दुख बाटा उनकी बाचित सुनी इसके बाद जीव ने मंच से बोलते हुए दीपा को हर संभव मदद देने का और इलाज कराने का भरूसा दिलाया पूजन हुआ है हमारे पोचा एडिशनल टेम्प्री आज एक बिटिया मेरे पास आई दीपा केवट उसकी आखों में आशु थे क्योंकि आखों से ठीक से देख नहीं सकती भाजपा के काईरिकतों ने पहले भी दीपा बिटिया की मदद की थी एक लाखू के इकटा करके आखों के इलाज के लिए लेकिन दीपा बेटी चिंता मत करना जहां संभब होगा भगवान की किरपा रहे क्योंकि हर चीज मैं नहीं कर सकता लेकिन जहां भी इलाज करवाना संभब होगा तेरा इलाज तेरा मामा करवाएगा ये सरकार करवाए ये चिंता मत करना तो देखे आखिर क्या कारण रहा कि दीपा के आंसो इस तरह छलक पड़े दरसल दीपा काफी देर पहले से अधिकारियों से गुहार लगा रही थी लेकिन कोई उनको सीम शिवराज के पास याने दीपा को सीम के पास जाने नहीं दे रहा था लेकिन जैसे ही मामा शिवराज ने परिशान भांजी को देखा उनका भांजी प्रेम जाग गया और उन्होंने तुरंट दीपा को अपने पास बुला लिया हम रुख करेंगे स्वदेश शर्मा हमारे साथ इस वक्त हमारे संबाद दाता फोन लाइन पर जुड़ गए है स्वदेश जाहिर है कि किसी दुखी या फिर किसी ऐसे इंसान को देखकर मदद करना तो एक मानवी चहरा है इंसानियत के नाते सभी करते हैं लेकिन मुख्यमंत्री को हम इसके पहली मर्तव अभी कई बार देख चुके हैं मुख्यमंत्री अक्सर इस तरह के भावुक व्यक्तियों के साथ या आम लोगों के साथ जुड़ाव रखते हैं यहां पर क्या हुआ था जरा में सिलसलेवार पूरा बताई है मुख्यमंत्री ने जैसे ही दीपा को देखा अपास बुला है क्या कुछ हुआ था जी दीपाक जी मुख्यमंत्री हमेशा से बच्चियों के प्रती एक अलग इसने रखते हैं और हमेशा मानवी चेरा सामने आता है आज भी जब सीम मंच पे पहुँचे तो सीम को देखके जी दीपा केवर्ट जो बच्ची है इसको ट्यूमर है काफी दिनों से परिसान है कई अधिकारियों के इसमें गवाल लगा ये लेकिन कहीं भी इसे राहत नहीं मिली उप्चार नहीं हो पा रहा था एक गरीब परिवार्ट जिसके बाद रहा ये रुती हुए मंच के पहुँची है तो बेरीकेट के आप सुरक्षा कर्म कि देश में किसी भी वास्पीटल में जहां अच्छे से अच्छा उप्चार और बच्छी को भाँ उप्चार दिया जाएगा और इस बच्छी को बिलकुल पूंट तो स्वाइब तो कहीं ना कहीं एक फिर सीम सिवराज सिंग का मानवी चहरत देखने को मिला है चलिए बहुत दनिवाद स्वदेश आपका जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए बाचेट के लिए